आज की इस वीडियो में हम ये बताने जा रहे हैं कि NS Learning Point का जो वीडियो लेक्चर है उसको किस तरीके से एक्टिवेट किया जाए और किस तरीके से प्ले किया जाए। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और NS Learning Point search करेंगे या फिर आप नागेंद्र शाह करके सर्च करेंगे, ये हमारा वेबसाइट आ जाएगा नागेंद्र शाह डॉट कॉम। इस पर जाके क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद हमारा वेबसाइट ओपन हो जाएंगे। टॉप राइट कॉर्नर पे जो लॉगिन है, आपने जो पहले से आईडी क्रिएट करा हुआ है उसमें लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के और फिर उसके बाद आपको यहाँ से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद लेफ्ट साइड में आपको my account यानी कि प्रोफाइल डिटेल में कुछ my order आ रहे होंगे, वहाँ से भी देख सकते हैं, या नागेंद्र जो आपका नाम है उस पर भी जाएंगे तो यहाँ पे my order दिख जाएंगे। जितने भी ऑर्डर आपने प्लेस कर रखा होगा यहाँ पे आपको लिस्ट में आ रहे होंगे। मान लीजिए आपने लेक्चर परचेज कर लिया है और इसमें अगर आपको डिटेल्स नहीं आ रही है तो हमारे जो टीम है, जो नंबर है उस पर आप कॉल करेंगे double eight double zero four one five four one zero और वहाँ से ऑर्डर आपका प्लेस हो जाएगा। जो ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस किए होंगे उसका पहले से दिखेंगे। अगर आपने यूपीआई से पेमेंट किया हुआ है तो ये ऑर्डर हम लोग बैकएंड से जनरेट करते हैं, तो ये आप कॉन्टैक्ट करके इसको ऑर्डर जनरेट करा लेंगे। Then आप जाएंगे यहाँ पे व्यू पे। जब आप व्यू पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका एक डिटेल आ जाएंगे लेक्चर का। आपको यहाँ पे अगर इनवॉइस प्रिंट करना है तो आप यहाँ प्रिंट इनवॉइस पे क्लिक करेंगे, ये आपका आ जाएगा। आप इसको फ्यूचर रेफरेंस के लिए आप अपना सेव करके रख सकते हो, यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और ये आप अपना सेव करके रख सकते हो। अगर यहाँ पे और आगे बढ़े तो ये सीरियल की में लिख रहा होगा आपको प्लीज़ अपलोड your documents. याद रखेंगे सीरियल की आपको लेक्चर एक्टिवेट करने के लिए ज़रूरत होगी। ये हम तब आपको प्रोवाइड करेंगे जब आप नीचे यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे। आपका आईसीएआई का या सीएमए इंस्टीट्यूट का रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए। मान लीजिए किसी का रजिस्ट्रेशन नंबर है या नारो one two three four five six seven eight, ये आपको पुट करना है और आपको आईडी प्रूफ यानी कि आधार का कॉपी या फिर अगर कोई नेपाल से है या कोई कहीं से है तो आप अपना जो भी आपके आईडी प्रूफ है, सिटीजनशिप कार्ड हो गई, पासपोर्ट है, जो भी आप अपना अटैच करेंगे। इसका एक ही ऑब्जेक्टिव है कि हम लोग अपने लेक्चर्स है उसका मिसयूज ना कोई करे, सिर्फ जेन्युइननेस वेरीफाई करने के लिए हम आपसे लेते हैं। इसको कोई हम मिसयूज नहीं करते, हम किसी तरीके से दूसरे तरीके से साप आईडी का हम यूज नहीं करते। यहाँ पे जाएंगे, चूज फाइल करेंगे, आपको इसमें जेपीजी और पीडीएफ दोनों फाइल आपको इसमें सपोर्ट करेगा। मान लीजिए हमने जेपीजी डाल दिए, आप हो सकता है कि आपने आधार का फ्रंट एक फ़ोटो क्लिक किया हो और बैक का आपने एक फ़ोटो का क्लिक किया हो, तो यहाँ से आप क्लिक कर देंगे बैक का और इधर वाले फ्रंट के लिए। अगर एक ही में है दोनों फ्रंट और बैक अगर पीडीएफ कर रखा है तो आप एक कर देंगे। ये आपका जो सेकंड वाले जो है बैक वाले, ये आपका ऑप्शनल है, कोई ज़रूरी नहीं है डालना है। फिर इसके बाद आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। जैसे ही डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे तो यहाँ पे दिख जाएगा डॉक्यूमेंट्स अपलोडेड सक्सेसफुली। अब इसके बाद जो होगा, अभी भी सीरियल की आपको नहीं दिख रहा है क्योंकि हमारे बैकएंड जब आपके जो आईडी प्रूफ है उसको वेरीफाई कर लेंगे, सब चीज़ ठीक रहेगा, then आपको यहाँ से आपको सीरियल की मिल जाएंगे। अगर मान लीजिए आपका जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया गया है उसमें कुछ प्रॉब्लम है तो आपको फिर से री अपलोड करने का ऑप्शन आएगा।
अदरवाइज जब इसको रिफ्रेश करोगे दोबारा my order में जाके अगर यहाँ से आप डिटेल चेक करोगे तो अगर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो गए होंगे तो ये रहा सीरियल की आ गए। ये सीरियल की आपको लेक्चर एक्टिवेट करते टाइम ज़रूरत पड़ेंगे। अब आगे आते हैं, इसके बाद देख रहे हैं आपको यहाँ पे डाउनलोड सेटअप फाइल, यहाँ से सेटअप फाइल को आपको डाउनलोड करना है। ये आप नीचे देखेंगे आपका जब डाउनलोड, ये डाउनलोड क्लिक कर लेंगे, ये रहा। ये नेट के स्पीड के हिसाब से थोड़ा सा टाइम वेरी कर सकता है। ये इंस्टॉलर डॉट ई एक्स सी ये फाइल आपका डाउनलोड हो जाएंगे। थोड़ा सा वेट करेंगे, डाउनलोड होने का हम वेट कर रहे हैं। जैसे ये डाउनलोड हो जाता है सो इन फोल्डर कीजिए और इस फाइल को क्या करना है, आपको कट कर लेना है या कॉपी कर लेना है। यहाँ से मैंने यहाँ से कट कर लिया इस फाइल को और आप अपने जो भी आपका ड्राइव होंगे, डेस्कटॉप पे हो या आपका जो सी ड्राइव डी ड्राइव होंगे, दो ड्राइव है तो दो में, नहीं है तो मैं अपने यहाँ डॉक्यूमेंट्स में चला गया और मैंने यहाँ पे एक फ़ोल्डर क्रिएट कर लिया S F M regular two thousand twenty three. आपके जो भी लेक्चर है उस तरीके से आप यहाँ से एक फ़ोल्डर क्रिएट करेंगे और वो फाइल यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है जो इंस्टॉलर आपने डाउनलोड किया था। फिर उसके बाद इसको डबल क्लिक करेंगे, ये आपका इंस्टॉल हो जाएंगे। ये आपको मोर इन्फॉर्मेशन पे जाना है, उसके बाद रन एनीवे करके इसको आपको इंस्टॉल करना है। एक्सेप्ट करेंगे, then उसके बाद एक्सट्रैक्ट करेंगे, ऑटोमेटिकली वो एक्सट्रैक्ट होके पूरा का पूरा फोल्डर बन जाएगा। अब आपका ये फाइल्स आ गए हैं। अब आप जब भी कभी वीडियो प्ले करना है तो आपको कंटेंट ब्राउज़र पे जाना है। अभी भी हम कंटेंट ब्राउज़र पे डबल क्लिक कर रहे हैं, इसको आपको एस करना है। अब यहाँ पे आपको वही सीरियल की डालना है जो आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड किया गया था। दोबारा वहाँ जाएंगे, जो सीरियल की आपको प्रोवाइड किया गया था वो सीरियल की यहाँ से कॉपी करेंगे आप और कॉपी करके इसको आप यहाँ पे कंटेंट ब्राउज़र में यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद चेक सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट चेक करेंगे। आपको यहाँ पे कंफर्म एंड ऐड सब्जेक्ट करना है। कंफर्म एंड ऐड सब्जेक्ट करने के बाद प्रोसीड टू एक्टिवेशन करेंगे। एक्टिवेशन पे जब जाएंगे तो अब आपको यहाँ से सबसे पहले चेक की करेंगे। मेरे सिस्टम में थोड़ा सा रिजोल्यूशन की प्रॉब्लम है तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा अलग दिखेगा, आप लोगों में पूरा कंप्लीट दिख रहा होगा। आपको ईमेल आईडी डालना है जी एस एच जी। आप लोग को इस तरीके से स्क्रीन नहीं दिखेगा। आपको एक पासवर्ड सेट कर लेना है अपना, जो भी आपको याद रखने वाले पासवर्ड सेट करेंगे। इसमें कोई स्पेशल कैरेक्टर आप लोग यूज नहीं करोगे। जैसे मैंने यहाँ पे one two three four five six seven eight डाला था, तो इस तरीके से आप कुछ भी अपना डाल लीजिए, स्पेशल कैरेक्टर यूज नहीं करना है। आपको अपना नेम डालना है, फिर उसके बाद आपको मोबाइल नंबर ऐड करनी है और उसके बाद गेट ओटीपी करना है। जैसे गेट ओटीपी करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जा चुका होगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे ऐड करना है और वैलिडेट करना है। अगर कोई नेपाल से स्टूडेंट है तो उनके मोबाइल पे आपको ओटीपी नहीं जाएगा, तो आप हमारे टीम से कांटेक्ट करके आप अपना मास्टर ओटीपी हम लोग यहाँ से प्रोवाइड करेंगे, वो ओटीपी आपको डाल के यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। मेरे पास ओटीपी आ चुका है, मैं यहाँ पे पुट करता हूँ।
इसको वैलिडेट करेंगे। जैसे वैलिडेट करेंगे यहाँ पे ओके आ जाएगा। सिटी आप अपना डाल लीजिए। फिर उसके बाद एग्ज़ाम जो भी है आप अपना सेलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए आपको दिसंबर नवंबर का एग्ज़ाम है 2023 का, यहाँ ऐड करेंगे। परचेज फ्रॉम आप एन एस एल पी लिख सकते हैं। कैसे आपको पता चले था, अगर किसी स्टूडेंट ने आपको रेफरेंस दिया था रेफरेंस ऐड कर सकते हैं। यूट्यूब से भी आपको पता चला था यूट्यूब कर सकते हैं। और फिर उसके बाद यहाँ से एक्टिवेट करेंगे। एक्टिवेट पे जब क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे देखिए डिस्प्ले हो रहा है content successfully activated for this PC, please click close. आप इसके बाद यहाँ पे क्लोज कर लेंगे। अब आपको यहाँ पे सीरियल की सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे सीरियल की सिलेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिक मेल आईडी डाल देगा। आपने जो पासवर्ड अभी सेट किया था थ्री फोर फाइव सिक्स जो आपने डाला था वो करके लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद इस तरीके से आपको स्क्रीन डिस्प्ले होंगे। Then यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक आइकन आपको यहाँ पे डाउनलोड का, क्लिक यहाँ पे क्लिक करेंगे डाउनलोड करने के लिए। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड में कुछ पॉपअप आ गए। प्लस साइन पे आपको क्लिक करना है। ये प्लस साइन पे क्लिक करने के बाद अभी तक जितने भी लेक्चर अपलोडेड है वो आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। ये थोड़ा सा आपको अलग तरीके से आपको दिख रहा है क्योंकि मेरे मेरे लैपटॉप की स्क्रीन की प्रॉब्लम है वो, क्योंकि इसका रिजोल्यूशन उसमें मैच नहीं होता है, बट फिर भी आपको दिख रहा होगा। जो भी लेक्चर डाउनलोड करना है इस पर क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद यहाँ से आपको स्टार्ट डाउनलोड करेंगे। जैसे डाउनलोड हो जाएंगे then उसके बाद आपके ये जो आपका मेन स्क्रीन है इसमें आपको रिफ्लेक्ट होने लग जाएगा। अब ये देख रहे होंगे डाउनलोड का स्टेटस दिखा रहा है six point two two percent of six forty one G B M B. तो सिक्स फोर्टी वन एम बी का भी एट परसेंट डाउनलोड हुई, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा आपके नेट के स्पीड के हिसाब से। आप चाहो तो एक बार में इसको पांच बॉक्स को क्लिक करके फाइव लेक्चर्स एक साथ आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे जैसे देख रहे हैं लिखा होगा you can queue up to five download at a time. जैसे ये डाउनलोड हो जाती है तो जो फाइल आपका डाउनलोड हो जाएगा वो देखिए वो इधर आपको यहाँ पे जो फॉरेन एक्सचेंज है इस फॉरेन एक्सचेंज के फोल्डर में आपको दिखने लग गया जो आपने अभी डाउनलोड कर लिया है। बाकी जो डाउनलोड नहीं हुआ है ये आपको अभी भी यहाँ पे दिखेगा। यहाँ पे देखिए दिखने को सारा दिखेगा, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ हंड्रेड परसेंट डाउनलोडेड। तो अब जैसे इस पर आप अगर जैसे दूसरा भी करना है आप सेकंड पे क्लिक करेंगे, फिर स्टार्ट डाउनलोड करेंगे, वो यहाँ से आपको फिर यहाँ से सेकंड नंबर इसमें ऐड हो जाएगा। अब वीडियो प्ले करने के लिए इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद अब अब आपके ये डिपेंड करता है कि आपके सिस्टम में कोडेक है या नहीं है। जैसे मेरे वाले में कोडेक नहीं है तो कह रहे हैं इंस्टॉल कोडेक, तो आपको क्या करना है इंस्टॉल पे क्लिक कर लेंगे। अगर आपके में नहीं आता है ये ऑप्शन तो आपका सीधा वीडियो प्ले हो जाएगा। जैसे इंस्टॉल हो जाएगा then उसके बाद इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद दोबारा इस पर क्लिक करेंगे। देखिए अभी इस पर लिखा हुआ आ रहा है not it watched. जैसे इस पर क्लिक करके जब वीडियो आपका प्ले हो जाएगा, ऐसे इस पर क्लिक करेंगे, इस तरीके से आपका वीडियो प्ले होना शुरू हो जाएगा। स्क्रीन पे आपका जो यूज़र नेम है, मोबाइल नंबर है, ये सब आपका डिस्प्ले होता रहेगा, तो वो चलते रहेंगे। आपको अभी जब आप प्ले करोगे तो आपको दिखेगा, अभी आपको ब्लैंक स्क्रीन दिख रहा है क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग हमारे में अलाउड नहीं, इसीलिए आपको स्क्रीन ब्लैंक दिख रहे होंगे। यहाँ पे कुछ फीचर्स वगैरह है, किसी को अगर ज़्यादा स्पीड में देखना है तो स्पीड पे यहाँ पे आप इंक्रीज़ कर सकते हो अपने हिसाब से। अगर किसी को फास्ट फॉरवर्ड करना है, फुल स्क्रीन करना है, यहाँ पे आपको राइट ऊपर में फुल स्क्रीन आ रहा होगा, उस पर फुल स्क्रीन पे क्लिक करेंगे। कुछ आपको जैसे वीडियो कहीं पे अगर आपको लगा कि नहीं यहाँ पे हमारा कुछ पॉइंट है, जैसे कि आप किसी पॉइंट पे आप पहुँच गए, यानी कि ये रहा है स्क्रॉल करने का, आपको वीडियो कहाँ लेके जाना है। मान लीजिए आपने वीडियो यहाँ पहुँचे, ये कुछ समथिंग आपको 106 मिनट पे वीडियो है, आपको लगता है कि नहीं इस 106 मिनट पे हमें कुछ चीज़ टैग करना है, आप जाएंगे इस टैग पे। टैग करने के बाद आप मान लीजिए कुछ आपको लग रहा था कि यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यानी कि फॉरेक्स का कुछ रेट था, आप इस पर लिख सकते हो। मान लीजिए फॉरेक्स रेट को आप टैग करना चाह रहे हो, ओके, आप यहाँ पे टैग कर लेंगे। तो ये जो टैग होगी ना, टैग सेव हो चुका है, ये आपको यहाँ राइट हैंड साइड में, अभी मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ इस वीडियो को, देखिए। और जब अगर मान लीजिए नेक्स्ट टाइम अगर आपको उस वीडियो पे वहीं पे उसी पॉइंट पे पहुँचना है तो ये रहा टैग my video पे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपको टैग यहाँ पे दिख रहा है। इस पर क्लिक करके यहाँ से प्ले करेंगे तो ऑटोमेटिकली उस पॉइंट पे पहुँचेगा जहाँ पे आपने टैग किया हुआ। तो इस तरीके से टैग वाले फीचर्स को आप यूज़ कर सकते हो। अब वीडियो के दौरान कुछ अगर आप नोट लिखना चाहते हो, ये नोट भी आप इस बॉक्स में लिख सकते हो, जिसको आपको आपको दिखेगा स्टार्टिंग के जो आपका स्क्रीन है यहाँ पे आपने जो भी नोट लिखा वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इस तरीके से आप वीडियो को प्ले कर सकते हो। थोड़ा देर जब वीडियो प्ले हो जाएगा then आपको ये जो आपका not at watch दिख रहा है, इसमें कितना मिनट देखा है आपको ये दिखने लग जाएगा। आपको मिनिमम वन मिनट प्ले करना होगा। वन मिनट अगर प्ले कर लोगे then उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाना शुरू करेगा कि आपका कितना मिनट का प्ले हो चुका है। जैसे अब देखिए वन मिनट प्ले हो गई तो इस वीडियो में आपको 343 मिनट्स अलाउड है, जिसमें से हमने अभी वन मिनट आपको वीडियो देख चुके हैं। अगर आप यहाँ पे जाके चेक करोगे, जब भी वीडियो क्लोज करना होगा यहीं से कर सकते हैं क्लोज, बाकी आपको इस पर कट बटन कहीं से नहीं मिलेगा। क्लोज करेंगे, आप इस वीडियो में देखिए टोटल आपका कितना मिनट का वीडियो अगर ये आप चेक करना चाहते हो तो ये देख रहे होंगे यहाँ पे आप, ये देखिए टोटल आपका 190 मिनट का वीडियो है। हमने आपको 1.8 आवर्स दिया होगा, तो 190 को 1.8 से अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो देखिए 343 आता है। इसमें से एक मिनट वॉच कर चुके हैं, ये आपको इस तरीके से दिखाएगा। अगर इसके बावजूद भी कोई टेक्निकल इशू रह जाता है तो आप हमारे टेक्निकल टीम को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर आपके बुक पे भी होंगे, मोबाइल में भी होगा, double eight double zero four one five four one zero. Hope ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगे। Thank you.